नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल नेकन इंडिया पर, मैं हूँ गीता राना और आज के हमारी पॉजिटिव नियूज है एक ऐसे मेजर के बारे में जो नाम के साथ काम में भी शौर्ड दिखा रहे हैं। चाहे वो सीमा पर दिखाई देने वाले दुश्मन से लड़ रहे हों या कोरोना वायरेस जैसे अद्रिश्य दुश्मन से वो अपनी पहचान बनाते हैं। मेजर प्रदीप शौर्र आरे एक भरतिय राजस्व सेवा, आईये आरेस अधिकारी और शौर्ड चक्र से सम्मानित हैं। जो कोरोना वारियर्स स्वेम सेवक समू के हिस्से के रूप में हजारों लोगों की मदद कर रहे हैं। जब जारखंड के प्रवासी श्रम एक मालूर रेलवे स्टेशन से जा रहे थे या जब उत्तर करनाटक के सैकड़ों लोग बैंगलूरू के केमप गोड़ा बस स्टेशन में बसों में सवार थे। मेजर आरे इन सभी बूखे मजदूरों को पानी की बुतले, बिस्कुट और भोजन के पैकेट बाटते देखे गए। सुत्रों के मताबिक वो अपने पिता से मिलने के लिए मार्च के तीसरे हफ़ते में बैंगलूरू आये थे। जब वो मुम में लोटने वाले थे तो देश व्यापी लॉकडाउन की घुशा हो गए थी और उनके पास कोई रास्ता नहीं था कि वो वापस जा सकें। तब वो एक वालेंटियर टीम में शामिल हो गए जो की सरकार और लॉकडाउन से परिशान मजदूरों के बीच कॉडिनेट कर रही थी। अब हर दिन मेजर आरे सुबह नौ बजे के आसपास घर से निकलते हैं और जरुत मंदों की मदद करने के लिए अपना काम करने के बाद देर शाम को ही लोटते हैं। उन्होंने बताया कि 2013 में वो बैंगलूरू में पोस्टिट थे। बाद में उनका बेलगाबी और फिर मुंबे ट्रांसफर कर दिया गया। उनका कहना है कि अब वो अपने मूल लिवास बैंगलूरू में कुछ समय बिता सकते हैं। मुंबे में अडिशनल कमिशनर आफ इंकम टेक्स के रूप में पोस्टेड 47 साल के मेजर आर्रे टेरिटोरियल आर्मी द्वारा सर्टिफाइड हैं। और 2017 में वो एलोसी पर आतंगबादियों को मारने वाली एक टीम का भी हिस्सा थे। उन्होंने शोशिलोजी, बिजनस एड्मिस्ट्रेशन, लौ एंड टेक्सेशन में मास्टर्स डिगरी के साथ शोशिलोजी में पीच्डी भी किया है। मेजर आर्रे के पास एक कमर्शिल पाइलेट का लाइसेंस भी है। उनका कहना है कि उनके साथ साथ डॉक्टर, पाइलेट, सेना के लोग, इंजिनियर, होमगाड और कई अन्य लोग हैं जो समाज के लिए अपना काम कर रहे हैं। और ऐसा पहली बार है कि देश के इतने सारे लोग एक कारण के लिए साथ आए हैं। धन्यवाद दोस्तो, I hope आज की ये मॉटिवेशनल न्यूज आपको जरूर पसंद आई होगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूलें। साथ ही ऐसी पॉजिटिव न्यूज और स्टोरीज के लिए आप हमारी वेबसाइट www.neganindia.com पर भी विजिट कर सकते हैं।